नमस्कार, रेशिपी हॉल में आपका स्वागत है, आज हम बनाएंगे भेज नूडूल्स, वो भी सेजवायन सास के साथ, एकदम रेश्टोरेंट जैसा खिला-खिला और हाट एंड स्पाइसी नूडूल्स, इसे बस हम दस मिनाट में पकाएंगे, लेकिन इससे पहले आप हम हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और उसके पास दिए हुए बेल आइक उनको प्रेस कीजिए, ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच साथे, सेजवान नूडूल्स बनाने के लिए पहले हम एक खढ़ाई लेंगे, हमने नन्स्टिक कढ़ाई ली है, आप नन्स्टिक कढ़ाई या लोहे क्या कढ़ाई यूज कीजिए, नूडूल्स के लिए, इसमें तीन ट्रेबल स्पून तेल डालेंगे, और थोड़े से फाइन चब की हुए लेशून डालेंगे, लेशून को थोड़े देर के लिए तल ले इसे थोड़ी दर फ्राइ करेंगे, इसमें अब हम थोड़े से फाइन चब की हुए बीन डालेंगे, थोड़े से बंद को भी, थोड़े से गाजर, और थोड़े से क्याप्सी कम डालेंगे, और इसे अच्छी तरह मिलाएंगे, इसे हम हाई फ्लेम में पकाएंगे, क्योंकि चाइनी टिस्ट जो हते है, वो हाई फ्लेम में पकाया जाता है, सबजी को अच्छी तरह मिला लेजे, और अब हम इसमें एक चमच भीनेगार डालेंगे, सबजी को पकने के लिए भीनेगार मदद करता है, यह दखें, भीनेगार डालने के बाद सबजी जो है सिंकोट गए है, और दो चमच टमार सस लेंगे, और एक चमच सोया सस लेंगे, हमने डार्क सोया सस लिए है, और इसे अच्छी तरह मिलाएंगे, थोड़े से नमक लेंगे, हमने नूडल्स में भी नमक डाल के बॉयल करके रखा है, इसलिए हमने थोड़े से नमक लिए सबजी के लिए, अब हमारा मेन इंग्रिटियन्स सेजवायन सास हम डालेंगे, हमने बड़े दो चमच सेजवायन सास डाले है, अब हम नूडल्स डालेंगे, नूडल्स को हमने दस मिनट के लिए थोड़े से नमक और थोड़े से तेल डाल के बॉयल करके, इसे एक छल्ली में निकाल के रखा था जब भी आप नूडुल्स को बोयल करें इसे तुरंती आप थंडा पानी उपर से डाल दे ताकि ये खिला-खिला रहे थोड़े से काली मीड्स पाउडर डालेंगे और इसे अच्छी तरह मिला लेंगे ये दिखिए नूडुल्स हमारा कितना खिला-खिला बना हुआ है और कितना सुन्दर दिख रहा है सेजबन सस डालने ते ये बहुत ही हट एंड स्पाइसी बनता है और एकदम रेस्टूरेंट जैसा भेज नूडुल्स बना है हमारा इसे आप एक बार घर पर जरूर ट्राइ किजिए इसे आप घर पर बनाईए खाईए और अपना कमेट्स समय जरूर सेर करें और मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आये तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें